हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। काफ़ी अच्छी vacancy का नोटिफिकेशन आया है जिसमें तीन स्कूलों की शिक्षक भर्ती एक साथ, AIR FORCE SCHOOL हैं तीनों ही। सैलरी 44,900 पर मंथ टीजीटी के टीचर्स की है। ऑल पोस्ट में कोई फीस नहीं है। एज 21 से लेकर 55 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, चाहे पीआरटी के लिए आवेदन करें, चाहे टीजीटी के लिए आवेदन करें, चाहे कंप्यूटर टीचर एलडीसी के लिए आवेदन करें। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और जहाँ कोई भी फीस नहीं लगती है तो मुझे लगता है कि वहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल आवेदन करना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन। सबसे पहले आप लोगों को आयु सीमा बता देती हूँ। टीजीटी में जितनी भी पोस्ट हैं 55 वर्ष है उम्र सीमा। पीआरटी में प्राइमरी टीचर्स में जितनी भी पोस्ट हैं सभी में 55 साल है। Computer programmer cum operator, lab assistant, coach, LDC, doctor and nursing assistant, सभी में जो है मैक्सिमम अपर एज लिमिट जो है कितनी है, 55 वर्ष। ठीक है, तो अब आप देख लें कि अगर आपकी आयु सीमा जो है 55 वर्ष से ज़्यादा नहीं है तो बिल्कुल आवेदन करें, क्योंकि ये बहुत अच्छी vacancy है जिसमें सैलरी टीजीटी में जितनी भी पोस्टें हैं सभी में 44,900, जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी में सैलरी मिल रही है। ठीक है, टीजीटी में मैथ्स की जो vacancy है, नंबर ऑफ vacancy 3 है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया 3 AIR FORCE SCHOOL हैं। तो जैसे TAFS स्कूल है उसमें एक vacancy है मैथ्स की, AFBBS स्कूल है इसमें एक vacancy है और AFGJI इसमें एक vacancy है। और ये स्कूल ऐसे हैं जहां पर हालांकि कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर है, बट बहुत सारे टीचर ऐसे हैं जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर लगे हैं और अभी भी बने हुए हैं। नेक्स्ट टीजीटी इंग्लिश की जो vacancy है AFGJI स्कूल में, फुल फॉर्म भी अभी हम देखेंगे इन स्कूल की, एक vacancy है, सैलरी वही है। टीजीटी में जितने भी पोस्ट हैं सभी में सैलरी एक ही है, 44,900। तीनों स्कूल में कहीं पर भी आपका सिलेक्शन होता है वहां यही सैलरी मिलेगी। उसके बाद जो है हिंदी की vacancy है टीजीटी की, नंबर ऑफ vacancy 2 है और इन स्कूलों में है। टीजीटी कंप्यूटर साइंस में एक vacancy है। पीआरटी जनरल, पीआरटी जनरल यानी प्राइमरी टीचर्स में जो है जनरल में कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है जिसमें भी आप अप्लाई करें, 8 vacancy है। TAFS स्कूल में 3 है, AFBBS स्कूल में 2 है और AFGJI में 3 vacancy है। प्राइमरी टीचर की जो सैलरी है वो भी कम नहीं है, 35,000 से भी अधिक है। कंप्यूटर प्रोग्रामर कम ऑपरेटर की जो vacancy है तो इसमें भी जो है 35,400 सैलरी है। फिजिकल एजुकेशन टीचर की एक vacancy है। कोच की नंबर ऑफ vacancy एक है। और उसके बाद कोच जज बैंड की, स्केटिंग की एक vacancy है, डॉक्टर की एक vacancy है, नर्सिंग असिस्टेंट की एक vacancy है। स्कूल जो है वो बिल्कुल बताया गया किस स्कूल में है। एलडीसी एडमिन की vacancy एक है, AFGJI की। लैब असिस्टेंट की जो दो vacancy है, ठीक है, दोनों स्कूलों में एक एक है। तो ये जो है vacancy है। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें उससे पहले देख लेते हैं। वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है। Teaching and non teaching staff की जितनी भी vacancy है सभी कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर ही हैं, बट बहुत अच्छी हैं। तो जो तीनों AIR FORCE SCHOOL है तो ये दिल्ली में है। एक स्कूल का नाम है the AIR FORCE SCHOOL TAFS, दूसरा है एयरफोर्स बाल भारती स्कूल, उसके बाद है AIR FORCE golden jubilee institute, ठीक है। और इसमें पहले भी जो है हर साल ही vacancy आती है। पहले जो vacancy आई थी उसमें दो तीन कैंडिडेट का जो है सिलेक्शन भी हुआ है और सैलरी तो आप देख ही रहे हैं काफी अच्छी देते हैं। Date and time of walk in interview, walk in interview के लिए मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी, टीजीटी के लिए जो है 25 अप्रैल को आपको पहुँचना है, यानी परसों ही आपको जाना है। पीआरटी जनरल के लिए भी जो है 25 को आपको 11 बजे पहुँचना है, टीजीटी के लिए 9:30 बजे पहुँचना है और जो भी समय बताया उससे एक घंटा पहले ही पहुंचे। TGT computer science, computer programmer cum operator, PRT, coach judge band, coach skating, इसके लिए 26 अप्रैल को पहुँच जाएँ 9:30 बजे से पहले। Doctor, nursing, LDC admin, lab assistant bio, lab assistant ATL, 26 अप्रैल 2024 11 बजे आपको पहुँचना है। किस जगह पहुँचना है आपको? तो दिल्ली में ही है तीनों school, air force golden jubilee institute, Subroto park, new Delhi 110010, यहाँ आपको पहुँचना है। क्या लेकर जाना है आपको साथ में? आपको date ऑफ बर्थ जो है प्रूफ देना है, तो आपकी टेंथ की सर्टिफिकेट लेके जाएँगे, आपकी जितनी भी क्वालिफाइंग डिग्री है, मार्कशीट है लेके जानी है, ओरिजिनल, सभी ओरिजिनल लेके जाएँगे और एक फोटोकॉपी भी लेके जाएँगे सभी की। Degree and marksheet of higher qualification अगर है, क्योंकि जो भी क्वालिफिकेशन मांगी है, जैसे अगर ग्रेजुएशन मांगी है और मास्टर डिग्री आपने उस सब्जेक्ट से की है तो वो भी आप लेके जाएँ। अनुभव प्रमाण पत्र है तो वो भी आप लेके जाएँ। बीएड जो है जहाँ पर भी मांगा है, जैसे टीजीटी में तो मांगा ही है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इफ एनी अगर है, यहाँ पर फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। आपने कहीं पर भी आज तक नहीं पढ़ाया है, पहली बार पढ़ाना चाहते हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, अनुभव नहीं मांगा है, लेकिन अगर आपके पास है तो सर्टिफिकेट तो लेके ही जाना। सीटेट पास सर्टिफिकेट बिल्कुल टीजीटी के कैंडिडेट को चाहिए ही, और आपको दो कॉपी लेके जानी है फोटो, ठीक है, खुद की फोटो की दो कॉपी लेके जानी है। एज जो है यहाँ पर 26 अप्रैल 2024 से जो है आपकी कैलकुलेट की जाएगी। क्वालिफिकेशन जो है मैं आपको बता दूँ, टीजीटी में अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो मास्टर डिग्री की है आपने या फिर आपने स्नातक किया है, 50% मार्क्स हैं आपके जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हैं, और C TET paper two, BEd के साथ में सी टेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। आपका राज्य का जो टेट है वो नहीं चलेगा यहाँ पर, सी टेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। टीजीटी में किसी भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। पीआरटी में जो है आप देखें यहाँ पर पीआरटी के लिए जनरल के लिए ट्वेल्थ पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में और दो साल का diploma in elementary education, DElEd किया है आपने, बीटीसी किया है, बीएसटीसी किया है, ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल है। बीएलएड वाले बिल्कुल एलिजिबल है, डीएलएड वाले बिल्कुल एलिजिबल है। सी टेट या एस टेट, अभी जो है टीजीटी के लिए तो एस टेट वालों को बिल्कुल इन्होंने नहीं लिया है, लेकिन यहाँ पर पीआरटी के लिए आपने आपके राज्य का टेट क्लियर किया है, जैसे rajasthan में reet है, हरियाणा में एच टेट है या यूपी में यूपी टेट है, ये आपने क्लियर किया है तो भी आप पीआरटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, और सी टेट वाले तो अप्लाई कर ही सकते हैं। टीजीटी में केवल सी टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है candidate should have proficiency in Hindi, maths and English. PRT के लिए अगर आप अप्लाई कर, करते हैं तो हिंदी, इंग्लिश और मैथ जो है इसमें आपकी जानकारी हो। और उसके बाद जो है कंप्यूटर प्रोग्रामर कम ऑपरेटर के लिए ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ में और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपके पास कोई भी कंप्यूटर का हो, बीसीए, एमसीए वाले या इसके समकक्ष भी अगर कोई योग्यता रखते हैं कंप्यूटर के, यानी कंप्यूटर के डिग्री डिप्लोमा कुछ भी किया है आपने ग्रेजुएशन के साथ में, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। पीआरटी फिजिकल एजुकेशन के लिए जो vacancy है उसमें ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास डिप्लोमा डिग्री होना चाहिए फिजिकल एजुकेशन में, यानी बीपीएड होना चाहिए। कोच, कोच में जो है ट्वेल्थ वाले, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट और डिप्लोमा आपका उसमें होना चाहिए। तो एमबीबीएस डॉक्टर के लिए नर्सिंग असिस्टेंट जो है बीएससी नर्सिंग या इसके समकक्ष कोई डिग्री है आपके पास तो अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी एडमिन के लिए सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ आपका पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में मिनिमम टाइपिंग स्पीड आपकी फोर्टी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। एमएस ऑफिस जो है आपको इसका ज्ञान होना चाहिए एमएस ऑफिस का। बीएससी पचास प्रतिशत मार्क्स में बायोलॉजी सब्जेक्ट के साथ है तो लैब असिस्टेंट बायो के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट एटीएल में बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ में या फिर बीटेक रोबोटिक फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में अप्लाई कर सकते हैं। बस ये पूरा नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है और इंटरव्यू के लिए जाना है, क्या लेके जाना है ये आपको बता दिया है। ओरिजिनल के साथ में एक फोटो कॉपी जो है सभी डॉक्यूमेंट की ज़रूर लेके जाएं, ठीक है। और आपको 25 अप्रैल को और 26 अप्रैल जो है यहाँ पर इंटरव्यू की date है अलग-अलग पोस्ट के लिए। कैसे जो है आप लोगों को नोटिफिकेशन चेक करना है, देखना है दोबारा से, सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे T A F S S P dot com, ठीक है। उसके बाद जो है आप लोगों को यहाँ पर राइट साइड में लिखा है रिक्रूटमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आप देखें click here to view walk in interview notification, ये नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे और आपके सामने नोटिफिकेशन होगा, ठीक है।
और दोबारा से जो है वॉक इन इंटरव्यू के लिए जो शेड्यूल है देख सकते हैं आप, इसी के ऊपर है, इस पर क्लिक करना है। Click here to view walk in interview schedule, इस पर क्लिक कर लेंगे तो आपको पता लग जाएगा शेड्यूल। इसे आप देख लें, आपकी पोस्ट आपके सब्जेक्ट वाइज, ठीक है, कितने बजे पहुंचना है, तो जो भी आपको समय बताया है उसके जो है एक घंटा पहले तो आप पहुंच ही जाए। बहुत अच्छी जो है जॉब अपॉर्चुनिटी है इन तीनों स्कूलों की। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। Thank you.